जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। गंगूबाई काठियावाड़ी जब रिलीज़ हुई थी तभी लोग कह रहे थे कि भैया मूवी बहुत बड़ी हिट होने वाली है, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ दिखाई दे नहीं रहा है। हालांकि मूवी कमाई के लिहाज से ठीक ठाक चल रही है, लेकिन जितनी कमाई उसको करनी चाहिए कहीं ना कहीं वो उतनी कमाई करती हुई दिखाई दे नहीं रही है। तो इसीलिए उसके ऊपर थोड़े बहुत जो सवालिया निशान है वो लग रहे हैं कि भाई ये उतनी कमाई करेगी नहीं करेगी, ये फैन बट वाली सिचुएशन चल रही है। अब ऐसे में जो पीरियड अभी बॉलीवुड वालों ने देखा है, इस पीरियड में कई सारी बड़ी मूवीज थी जिनको कि रिलीज़ होना चाहिए था लेकिन नहीं हो पाई। पर कुछ एक मेकर्स ऐसे भी थे जिन्होंने कि जुर्रत करी कि नहीं भैया हमें रिलीज़ करनी है, जिनमें से कि एक salman khan भी थे जिनकी कि राधे रिलीज़ हुई थी और राधे बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप भी हुई थी। सिर्फ इसलिए नहीं कि थिएटर्स बंद थे, बल्कि जिन लोगों ने उस मूवी को देखा उन्होंने भी बहुत बुरी तरीके से इसको क्रिटिसाइज़ किया था। ऐसे में दो सितारे जिनका कि नाम है शाहरुख खान और salman khan, उनके ऊपर अब काफ़ी प्रेशर वाली सिचुएशन में कहूँगा बन चुकी। क्योंकि देखिए अगर हम शाहरुख की बात करें तो शाहरुख की जो आखिरी हिट फिल्म थी वो चेन्नई एक्सप्रेस आई थी 2013 में। उसके बाद से उनकी कोई बहुत बड़ी मेजर मेजर हिट मूवी नहीं आई है। कुछ ऐसा ही salman khan के साथ भी है। salman khan की कोई भी क्रिटिकली अक्लेम्ड मूवी जो पब्लिक को पसंद आई हो देखने के बाद, ऐसी मूवीज़ काफ़ी लंबे समय से नहीं आई है। राधे हो चाहे जय हो हो, लोगों को ये मूवीज़ पसंद नहीं आई। इवन ट्यूबलाइट भी, बजरंगी भाईजान इस दौरान ज़रूर एक अच्छी मूवी आई थी, लेकिन बाकी की ये जो मूवीज़ थी लोगों को बिल्कुल पसंद आई नहीं थी और लोगों ने इनको सीधे तौर पर बोरिंग करार दिया था। अब ऐसे में एक सीक्वल का धंधा जो कि नया चल पड़ा है, उसको लेकर अगर हम देखें तो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ में काफ़ी पुराना चलन है। वहाँ पर अगर एक कोई मूवी की टाइमलाइन बनती है तो उसके बाद धड़ाधड़ उसी मूवी को बनाते जाते हैं, आगे बढ़ाते जाते हैं कहानी। हालांकि भारत में ऐसा देखा गया है कि कहानियों को जब आगे बढ़ाने की बारी आती है तो कहीं ना कहीं बॉलीवुड पूरी कहानी ही बदल देता है, नाम बस वही छोड़ देता है। हालांकि salman khan की टाइगर में ऐसा नहीं था। salman khan की टाइगर में कहानी आपको आगे बढ़ती हुई दिखाई दी थी। टाइगर 2 में भी ऐसा ही हुआ था। अब एक बार फिर से टाइगर मूवी के साथ रिलीज़ कर रहे हैं यशराज फिल्म salman khan और katrina Kaif को, और उन्होंने अपनी इस मूवी की अनाउंसमेंट भी कर दी एक छोटे से teaser के साथ। teaser में katrina Kaif ही अधिकतर लड़ाई झगड़े करते हुए दिखाई दे रही हैं और salman khan जो है लेटे हुए दिखाई दे रहे हैं। बस उठने के बाद कह देते हैं कि भैया भाई तो टाइगर तो हमेशा रेडी रहता है। अब कुछ समय पहले उनका एक वो पेट वाला वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ था, जिसके बाद लोग उनकी काफ़ी हंसी उड़ा रहे थे। तो ऐसे में इनके लिए एक्शन करना थोड़ी सी दिक्कत दे सकता है, पर क्योंकि ये बॉलीवुड वाले हैं तो ये वीएफएक्स की मदद से कुछ भी कर गुजर सकते हैं। तो जान लेते हैं teaser में क्या कुछ है और कब हम इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं। शाहरुख खान के पठान की release date की घोषणा के बाद से ही प्रशंसक salman khan की Tiger 3 के अनाउंसमेंट का इंतजार कर रहे थे। गुरुवार को यशराज फिल्म्स ने वीडियो जारी करके salman khan और katrina Kaif की फिल्म की release date घोषित कर दी है। बता दें कि आधिकारिक जानकारी के मुताबिक ये फिल्म 21 अप्रैल 2023 यानी कि अगले साल ईद पर सिनेमाघरों में दस्तक देने के लिए तैयार रहेगी। सुपरस्टार salman khan ने शुक्रवार को अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर अपनी बहुप्रतीक्षित फिल्म Tiger 3 का पहला teaser जारी किया है। teaser में katrina Kaif कुछ शानदार एक्शन करते हुए दिखाई दे रही हैं। आखिरी में katrina Kaif salman khan से पूछती हैं कि क्या आप रेडी हैं, तब भाईजान कहते हैं कि टाइगर हमेशा रेडी रहता है। teaser को शेयर करते हुए salman khan ने लिखा है कि हम सब अपना अपना ख्याल रखें, 2023 ईद पर Tiger 3, आइए हम सब वहाँ रहें। हिंदी, तमिल, तेलुगु में रिलीज़ हो रही है। 21 अप्रैल 2023 को अपने नज़दीकी बड़े पर्दों पर यशराज फिल्म्स के साथ Tiger 3 का जश्न मनाएं।
गौरतलब है कि Tiger 3 सलमान और कैटरीना की एक्शन फिल्मों की सीरीज का तीसरा भाग है। इसका निर्देशन मनीष शर्मा द्वारा किया जाएगा। फिल्म में salman khan भारतीय जासूस अविनाश सिंह मतलब टाइगर के भूमिका में नजर आएंगे, जिससे एक पाकिस्तानी जासूस जोया हुमैमी से प्यार हो जाता है। तीसरी फिल्म की शूटिंग हाल ही में दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में पूरी हुई है। इससे पहले सलमान और कैटरीना ने तुर्की, रूस और ऑस्ट्रिया में भी फिल्म की शूटिंग की थी, जिसमें emraan Hashmi मौजूद हैं। हालांकि teaser में emraan Hashmi की झलक दिखे देखने के लिए नहीं मिली। एक था टाइगर नामक लोकप्रिय फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म 2012 में आई थी और कबीर खान ने इसको बनाया था। फिल्म को ज़बरदस्त रिस्पांस मिला था। दूसरी फिल्म टाइगर जिंदा है 2017 में आई थी और उसका निर्देशन अली अब्बास जफर ने किया था। सलमान और कैटरीना ने फ्रेंचाइजी की दोनों किश्तों में अभिनय भी किया है। लेकिन समझने वाली बात यह है कि हर मूवी के साथ इनका डायरेक्टर क्यों बदलता जा रहा है। क्या डायरेक्टर में इनका कॉन्फिडेंस नहीं है या फिर डायरेक्टर अगली मूवी के लिए पैसे ज़्यादा मांगने लगता है? क्योंकि salman khan तो अपनी मूवीज़ में इसी बात को लेकर चलते हैं कि भाई सलमान है मूवी में तो सब मूवी तो चली जाएगी, और एक्शन का क्या है, एक्शन तो फिर कहानी के हिसाब से कुछ भी डाल देते हैं। वैसे तो साउथ की कहानी उठा लेते थे, पर इसमें ऐसा लग रहा है शायद नई कहानी देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि सीक्वल के हिसाब से आपको कहानी को बुनना पड़ेगा। हालांकि अब ये मूवी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है, इसलिए इसको लेकर मार्केटिंग का जोर अभी से मार दिया गया है। मार्केटिंग काफ़ी ज़ोरों शोरों से की जाएगी। इस मूवी के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रोपेगेंडा चलाने के आरोप लगे थे। जैसे जैसे मूवी के बारे में नई जानकारी निकल कर सामने आएंगी, ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ विवाद इसके साथ जुड़ेगा ही, तो हम इसके बारे में ज़रूर डिस्कशन करेंगे। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।